कॉलिस्ट्रोल कैसे कंट्रोल करीं आपके शरीर में बहुत अधिक कॉलिस्ट्रोल आपके समगर स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है अत्यधिक low density वाले लिपो प्रोटीन या खराब कॉलिस्ट्रॉल आपको हृदे रोग या स्ट्रोप के उच्छ जोखिम डाल सकता है ऐसे में आप कॉलिस्ट्रॉल कंट्रोल के लिए हरबल तरीके अपना सकते हैं लहसुन, अदरक और नीमगू कॉलिस्ट्रॉल पर नियंतरन के लिए आप लहसुन का इस्तिमाल कर सकते हैं अपने स्वाद एंटी बायोटिक तत्वों और सेहत लाब के लिए मशहुर लहसुन को आप भूजन में या फिर कच्छा उप्योग कर सकते हैं यदि आपका कॉलिस्ट्रॉल हाई है तो आप इसे रोकने के लिए लहसुन का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लिए आप एक ताजा लहसुन की कली लीजिए और उसमें आधा चम्मच अदरक को मिलाए फिर उसमें आधा चम्मच नीमगू का रस मिलाए इन तीनों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप इसे रोज हर मील से पहले खा सकते हैं तालचीनी की चाए एकस्पट के मुताबिक वजन कम करना हो या सेहत और खूबसूरती बढ़ानी हो या सर्दी जुकॉम से निजात पानी हो इन सब के लिए तालचीनी का प्रयोग काफी लाबकारी रहता है एक चमच दालचीनी और हरबल त्रिकटू के एक चौथाई चमच को मिलाकर चाए बनाएं और इसे पीएं चाए बनाने के बाद 10 मिनट के लिए इसे ठनड़ा होने दें फिर एक चमच शहद डालकर दिन में दो बार इसे लें कॉलिस्ट्रॉल कंट्रोल करे शहद रोजाना सुबह खाली पेट गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीने से न केवल वजन कम होता है बलकि उरजा भी मिलती है कॉलिस्ट्रॉल कंट्रोल के लिए आप हलके गर्म पानी के साथ शहद मिलाकर पीजिये आपको बहुत ही फाइदा मिलेगा यह आपके सिस्टम से वसा को ट्सक्रैप करने और कॉलिस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करेगा इस पे को अधिक प्रभावी बनाने के लिए आप एक चमच नीमगू का रस या सेब के सिर्के की दसबून भी मिला सकते हैं अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल आइकोन जरूर दबाएं ताकि आप हाश्मी.com की कोई भी वीडियो मिस न कर पाएं